इस सिंगानिया के बच्च अच्च तो होंगे नी तुझी कैसे पता इतनी दियर से एक बोल को खड़े में दुड़ाल नहीं पा रही है तुमें क्या असान लगता है यह तु सीरियस हो गया यह एक लप यह बॉल वह होल तुनिये कैसे किया पता लगते हैं बताता हूँ एगाइस वेलकम टू डिफेंस स्पेक्टरम तो गाइस एफकेट के एक्जाम के अंदर आपके स्पोर्च टेर्मलाजी के हर बार कम से कम एक से दो कुश्च पका आते हैं तो आप इस वीडियो को कंप्लीट देखें और अपने एक दो नंबर फिक्स कर लें हैं ना और क्योंकि मैंने एक चीज आपको समझाने की कोशिश करी है देखो मैं कैसे पढ़ाऊंगा इसके अंदर वह पहले बताया तो से गोल्फ है पहले इसके कॉंसेट लेंगे कॉंसेट मतलब जिसके गेमिंग के रूल से एकदम आपने कभी खेला नहीं होगा लेकिन आपको स्क्र से मैं पहले दखेल लेको सबसे पहले में में गौल्फ में जहां से वो बंदा शॉट घर करके दिखाता हूं जहां से प्लेयर है यह शॉट मार रहा है ठीक है तो जो यह शॉट मारता यहां पे इसके तो यह जो एरिया होता है जहां पर खड़ा होता है इसको बोलते हैं टी बॉक्स क्या बोलते हैं इसको टी बॉक्स या टी इंग ग्राउंड ठीक है तो ऐसे ग्राउंड बहुत सारे जगे होते हैं ऐसा जरूरी ने कि पूरे ग्राउंड के अंदर एक होगा ठीक है काफी सारी जगे हो सकते हैं, एक यहाँ पर हो सकता है, एक यहाँ पर हो सकता है, तो जहां से इसको एंगल सही लगता है, यह अपने इसाब से वो T-box चूज कर सकता है, वो player के ओपर depend करता है, कि वो कौन सा T-box select करता है, T-box 1, 2, 3, 4, कहीं सारे होते हैं, ठीक है न, फिर कभी भी confusion नहीं होगा, गॉल्फ के अंदर आपके एक image बन जाएगी, ठीक है, देखो, एक वड़ होता है, पार, P-A-R, क्या होता है, P-A-R, पार, देखो, पार का मतलब होता है, एक पार ने extended value है, extended value मतलब, देखो, इसको हिंदी में बोले हैं, तो लिखेंगे बार, B-ार, ठीक है, बार वाला बार, तो लग कितनी बार में, पांच बार, तीन बार, दो बार, मतलब, ये बंदा, ये जो भी player है, ये एक बॉल को कितने shot के अंदर, इस वाले गोले के अंदर, ये छेद के अंदर put कर सकता है, like example अगर पांच बार है, तो इसको में पांच चांस मिलेंगे, एक, इसको यहां पर आगया, फिर यहां से मारेगा, दो, फिर तीन, फिर चार, फिर हो गया पांच, तो इस तरीके से वो मार सकत है, तो पांच बार, और हिंदी, इंगलिस में क्या बोलते हैं से, पार, पार, ठीक है, ये पार वर्ड है, इंपॉर्टन है, याद रखना है, ठीक है, देखो, अब आपको पार तो समझ में आगे कि पार क्या चीज, ठीक है, पार, पार, पांच, अगर, अगर मैंने आप से बोल दिया की गाईस, कोई एकदम बहुत ऑच्छा प्लेयर है, तो उस प्लेयर ने क्या कर आ वो डायरेक्ट, यहां से उसने बॉल मारी और डायर खेद में चली गई, डायरेक्ट, है न, एक ही बार में, वानि शॉट में, एक ही शॉट में, कित्ती बार और इस में चली ठीक है उसके बाद अब आता है आपका next next क्या है देखो एक बार next slide पर चलते हैं पहले यहां पर आजाओ अब दो चीज़ होती है पांच आपके पास कितनी total time हो कितने कितनी बार आप मार सकते हैं शौट को पांच बार है ना लेकिन कई बार ऐसा होता है कि आप उससे कम बाट में बंडर चाके ऊपर जाती हो तो इनके नाम अलब है ठीक है अब क्या हुआ एक बंद ने थे थ्यान से अब क्या हुआ इसने इस ने भी मार दिया जो पर यहां यह तूंट में पर आ है और दूसरे पर अंदर इसको क्या बोलेंगे तो गाइज इसको बोलते हैं डबल इगल डबल इगल ठीक है इसको क्या बोलते हैं डबल इगल देखो यहां पर मैंने नोट डाउन भी करवा रखा है अगर आपने एक शॉट में मार दिया तो इसको क्या बोलते हैं एस आ गया दो में मार दिया क क्या वो लेंगे इगल चार में मार दिया तो क्या वो लेंगे बर्डी ठीक है देखो अब यह कैसे याद रहेगा देखो वो भी आपको ट्रिक्स से याद करवा देता हूं कि बात नहीं है अजय Whew First देखो यहां अपया जाओ कि अगर आपने एक चोटा अपना बचा लिया तो एक स्थमीं अगर वुद्झ या चाली आपके बचा इक और यह तो इगल तो इगल है अगर आपने अपने दो एक और शॉट बचा लिया तो डबल इगल है और भी अच्छा इगल इगल से और भी अच्छा एस तो मैंने बटा दिया डारेक्ट शॉट मानना तो यह आपको सारे के सारे मेरे खाल से याद हो गए होंगे इस से ज्यादा इसमें कुछ रूल्स और रेगु आपको लगवग छैंश लग गए हैना तो इसको बोलते हैं बोगी क्या बोलते हैं इसको बोगी अग है लेके मेरे हैं degल से आपको यह याद भी हो गए होंगे समझ में भी आ गए होंगे अब ज्यादा Dawid ने की जोड़त नहीं पुड़ेगी आपको हैं तो आपको एक ही बार में सारे के सारे टम्स याद हो गए है चलो अब यहां पर जाते हैं यह जो टम्स है मैंने जानमूझ की नहीं बता है चार्टिंग में चाहे तो मैं बता सकता था आपको कुछ नहीं होता अगर समझो को यह बंदा है यह की बार में मारना चाहता है तो इसके बीच में ट्रैप्स आते हैं इसको ट्रैप्स बोलते हैं एक होता है वाटर हजार्ड एक होता है सेंड ट्रैप इसको क्या बोलते हैं ब यहां पर आपको एक शॉट याद करना पड़ेगा जो मैं यहां मैंने लिखा नहीं है वह मैं लिखवा रहा हूं भी आपको ठीक है अगर यहां पर आपकी बॉल फच गई तो इसके लिए अलग से शॉट होता है ठीक है इसको बोलते हैं Eksplosion Shot क्या बोलते हैं इसको Eksplosion Shot तो आपको Eksplosion Shot मानना पड़ेगा एकस्प्लोजन का बसावसे जोर से मानना पड़ेगा बहुत जोर से तब लिए तो इहां से Ball निकलेगा है इसको तो सबस बचने के लिए एकस्फेलोजन शॉर्ट मारा जाता है ठीक है अब देखो नीचे आ गया वाटर वाला अगर वाटर में पानी में बॉल चली गई तो इस टीट इस नेक्स टुए इंपॉसिबल और वह बंदा गेम को हार जाता है है ना विए पानी से बॉल निकालने सकते शॉर्ट मार के ठीक है अब देखो यह आपके सारे के सारे अभी जो इसके अंदर कुछ-कुछ बज गए है ठीक है वह भी मैं आपको बता देता हूँ अब तीन टाइप के शॉर्ट होते हैं समझो यहां से इसने एक शॉर्ट मारा हम यहां पर आ गए ठीक है तो इसने पहले शॉर्ट मारते है ना उसको क्या क्या बोलते हैं क्या बोलते हैं उसको ड्राइब क्या बोलते हैं उसको ड्राइब पहले शॉर्ट को उसके बाद इसने यहां से लेके एक यहां तक दूसरा शॉर्ट मारा तो इस वाली को क्या बोलते हैं एप्रोच बोलते हैं इसको यहां से लेकर यहां तक को एप्रोच श तो यह तीन तीन शॉट हो गए पहला ड्राइव दूसरा एप्रोच तीसरा ठीक है इसको मैं आसे मिटा रहा हूँ और पीछे लिख रहा हूं जाके ठीक है यह मैंने यहां पर आपके लिक स्लाइड बना दिया देखो पहला हो गए ड्राइव शॉट दूसरा हो गया की बोक्स बोलते हैं जहां पर जंडा गडावा ओता हती यहां पर जो ग्रास होती है यहां में तो आपको ए जो गरीं है यह کौन से ट्रंMONित है। तो आपको कै अब देखो, अब क्या होता है, इसके बीच वाली एरिय को क्या कुछ ना कुछ तो बोलते होंगे, ऐसा तो है नहीं, यह इसके बीच में भी तो घास होती है ना, इसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं, फेर वे, फेर वे इसको या तो यह बोल सकते हो, टी बॉक्स और ग्र ग्रीन घास दे लेता हूं यहां वाली जंगल वाली है ने यहां पर इस समझ जंगल है साइड में यहां पर पूरे में साइड में strangers अब क्या वो इस बंडेस यहाँ से शाइड मार और वह इस जाकर चला गया एक से इसitis locks मारोर होती है वह बहुत बड़ी बड़ी घास होती है इसको रफ एरिया ठीक है छे रौन को यह लिए लिखाने भी बहुत जादा डिफिकल्टी होती है अब जो चोटे मोटे टम्स हैं वो मैं अलग से बता देता हूं यहोगया यहोगया है यहां पर क्या रखा है मैंने इस तरीके से आपको सारे सी लिखते रखें एक बार आप इनको पढ़ सकते हैं तो aren't you screenshot ले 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 वही same words है ठीक है देख लें आप इनको एक बार ठीक है screenshot लेकर पढ़ लें या तो फिर definition याद करने की जवतनी एक्जाम में वो नहीं आता बट आपको पता होना चाहिए कौन सा कौन से गेम से related है एक वर्ट रह गया यह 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 अपर लिखाओ है ठीक है अलबट रास कुछ नहीं है डबल इगल का दूसरा नाम है जो यहां पर आपने यह लिखा था कहा चला गया गिरा गिरा तो डबल इगल को क्या बुलाते हैं इसका और यहां पर और डालके अलबट रास इस तरीके से कुशन फ्रीम हो सकता है आपका और यह सब हो गया ठीक है इस सब हो गया अब कुछ चोटे मुटे टरम्स हैं वह बच गया है उसको में पहले ही वाला करवा देता है टाइप आफ गॉल्फ जो इनकी वह होती है ना स्टिक जिससे लोग मारते हैं वह भी काफी स पुटर कहां पर मारते हैं पुटर देखो जब हम इसमें ग्रीन वाले एरिया में होते हैं यहां पर बंदा खड़ा हुए और यहां से यहां पर मारेगा तो एकदम फाइन शॉट ची होता है ना बहुत एकदम फाइन शॉट तो किसे मारता है पुटर से मारता है ठीक है तो एक होता है Duff पहले आप यह वीडियो देखो उसका है बताता हूं डफ क्या होता है देख ली देखो डफ का मतलब कुछ नहीं होता मतलब एक बैड शॉट यह बैड शॉट जो भी गंदा शॉट होता है उसको क्या बोलते हैं ठीक है तो गाइस अगर आपने हमको टेलिग्राम पे इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं करा है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है वहाँ जाके आप फॉलो कर सकते हैं यहां प्रहिं हैं अभी स्बस्क्राइब करेस्वेर्पन की और प्रोट सुछते हैं और वॉल्ल मैपित ने पूरा कवर करवाया है इसके साथ साथ हम लोगों ने इसमें concept दिया है mind maps आपको mind maps से पढ़ा रहे हैं प्लस tricks ठीक है न तो ये इस तीनों चीजों से हम इसमें cover up कर रहा है हमने बहुत अची सियाद करवाया है इसके साथ साथ वहाँ पर आपको कोर्स दिखाई देगा तो इसके अंदर आप एंडॉल कर सकते हैं इस वाले coupon code के साथ तो आपको काफी अच्छा खासा discount मिल जाए गाइस तो इस मौके का फाइदा है और आज इसका last है तो इसका फाइदा है गाइस धन्यवाद